लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1India Live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। नवी मुंबई में कोरोना की तीसरी लहर ने दस्तक दे दी है। लगभग शून्य पर जा चुके कोरोना मरीजों के आंकड़े आजकल जिस तरह बढ़ने लगे हैं वह इसका संकेत देता है। बीजेपी के जिला महामंत्री विजय घाटे ने इसके लिए जरूरी आरोग्य इंतजाम करने और नागरिकों को सावधान रहने की अपील की है। उन्होंने कहा कि कोरोना खत्म हो गया है, ऐसी मानसिकता के साथ लापरवाही बरतना तीसरी लहर और कोविड के जानलेवा खतरे को आमंत्रित करना है। उन्होंने मनपा द्वारा बच्चों की आरोग्य सुरक्षा के लिए विशेष इंतजाम करने पर भी जोर दिया। देखिए रिपोर्ट। नवी मुंबई में कोरोना संक्रमण का कहर एक बार तेजी से बढ़ने लगा है। एक्सपर्ट इसे कोरोना की तीसरी लहर के रूप में देख रहे हैं और इसीलिए इसे बचाव के लिए जरूरी मेडिकल सुविधाएं जुटाने और जागरूकता पर ध्यान दिला रहे हैं। बीजेपी के जिला महामंत्री विजय घाटे ने 20 दिनों के निरंतर आकलन का हवाला देते हुए बताया कि नवी मुंबई में कोरोना का ग्राफ जिस तरह बढ़ रहा है वह तीसरी लहर की दस्तक है। उन्होंने कहा कि इससे लापरवाही खतरनाक है। विजय घाटे ने इसके लिए सभी नागरिकों को वैक्सीनेशन कराने पर भी जोर दिया।
पिछले 20 दिन से मैं मॉनिटर कर रहा हूँ, जो हम लोग 27, 28 पे नीचे आए थे वो थोड़ा ऊपर जाके 50 पे, 50 और 35 के बीच में फ्लक्चुएट हो रहा था, लेकिन 50 के ऊपर जाने अब फिगर शुरू हो गई, तब जाके मैंने 6 दिन कंटिन्यूस देखा 50 के नीचे कोई भी फिगर आ नहीं रही थी कोरोना पॉजिटिव की, और एक दिन 80 की फिगर आ गई थी। तो ये जो फ्लक्चुएशन होते होते आस्ते ऊपर जो ग्राफ चढ़ रहा है डेली, अ, कोरोना पॉजिटिव का, वो ग्राफ अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कहीं ना कहीं ये हमारे दरवाजे पे दस्तक मिल रही है कि भैया कोरोना की थर्ड वेव आ रही है। लेकिन सबसे मेजर जो है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है, वो है वैक्सीनेशन। कई लोग कहते हैं कि बाद में देखेंगे, वो स्पुतनिक आएगा तभी देखेंगे। मेरा सभी नागरिकों से हाथ जोड़ के निवेदन है, आज वैक्सीनेशन का सिंगल डोज डबल डोज के चक्कर में मत जाइए। जो वैक्सीन महानगर पालिका से अवेलेबल है या प्राइवेट सोर्सेज से आपके नियरेस्ट जगह पे अवेलेबल है, कृपा करके वहाँ जाके आपका वैक्सीनेशन करा लीजिए।
विजय घाटे ने डेली ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि कोरोना की तीसरी लहर का असर बच्चों पर ज्यादा होने की संभावना है, इसलिए paediatric corona hospital, oxygen bed और जरूरी औषधियों के साथ मेडिकल स्टाफ का इंतजाम बेहद जरूरी है। बीजेपी नेता ने कहा कि यह सही है कि महानगर पालिका इसके लिए गंभीर प्रयास कर रही है, लेकिन यह सोचकर उदासीन और लापरवाह बने रहना जानलेवा खतरे को बुलाने जैसा है।
अब थर्ड वेव का और एक ड्रॉबैक उन्होंने बताया हुआ है कि जो मेरे स्टडीज़ में आ गया है कि बच्चों को इफेक्ट ज़्यादा कर सकता है, तो रेगुलर जो बेड्स है वो छोड़ के बच्चों के लिए अलग बेड्स करना पड़ेगा। आज हमारे पास 6910 बेड्स है, जिसके अंदर आईसीयू बेड्स है, जिसके अंदर आपके ऑक्सीजन सपोर्ट बेड्स है, जिसके अंदर आइसोलेशन बेड्स है और जिसके अंदर आपके वेंटिलेटर्स है। ये सारा मिला के हमारे पास 6910 स्टॉक है। अब थर्ड वेव अगर डेल्टा प्लस वेरिएंट का वगैरह स्प्रेड अगर आप देखेंगे तो उसका स्प्रेड ज़्यादा होने की वजह से और थर्ड वेव ने हिट किया हमारे निग्लिजेंस के वजह से, तो हो सकता है हमको ज़्यादा बेड्स लग सकते हैं। मेडिसिन का स्टॉक्स और ऑक्सीजन प्लांट अभी तक मेरे ख्याल से प्रॉपर रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं करके, ये अगर थर्ड वेव हिट होती है तो उससे बचने के लिए हम लोग कॉरपोरेशन मेरे हिसाब से टैंक्स की अरेंजमेंट कर रही है। अगर वो टैंक्स की अगर अरेंजमेंट हो गई तो हमारे पास सफिशिएंट स्टॉक रहेगा, यानी करीब करीब दस हज़ार पेशेंट्स के लिए हमारे पास ऑक्सीजन का स्टॉक होगा, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी कि पेशेंट अगर आ भी गया तो उसको मेडिसिन अवेलेबल होगा, उसको ऑक्सीजन अवेलेबल होगा, उसको डॉक्टर मेडिकल सर्विसेज अवेलेबल होगी बाय वे ऑफ डॉक्टर और by way of nurses, medical staff और फूड, ये अवेलेबल होगा। लेकिन ये अवेलेबल है करके निग्लिजेंस करना ये गलत बात है।
बताना जरूरी है कि कोविड संक्रमण की तीसरी लहर को देखते हुए ही मुख्यमंत्री ने 1 सितंबर से 15 दिनों का प्रतिबंधक लॉकडाउन लगा दिया है। वहीं मंदिरों पर पाबंदी जारी रखी गई है, जबकि बीजेपी मंदिरों को खोलने की मांग कर रही है। भाजपा के केंद्रीय मंत्री जन आशीर्वाद रैली निकाल रहे हैं। जाहिर है भीड़ होगी तो कोरोना और बढ़ेगा। हालांकि विजय घाटे की दलील है कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने केंद्र सरकार के जिन निर्देशों का हवाला देकर मंदिरों पर पाबंदी लगा रखी है, उसमें सुरक्षा अपनाने को कहा गया है, न कि पाबंदी लगाने को। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार कोरोना नियंत्रण के नाम पर राजनीति कर रही है, जबकि उसे सही इंतजाम करना चाहिए ताकि नागरिकों को राहत मिल सके।
कल माननीय महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जी का एक बयान देखा मैंने कि मैं उनको सबको लेटर दिखाना चाहता हूँ जो केंद्र ने भेजा है त्योहार वगैरह उसके ऊपर। तो उन्होंने कहा मराठी में कि त्यांनी द-, गर्दीच्या ठिकाणाहून दक्षता घ्यायला सांगितली आहे, ऐसा उनका स्टेटमेंट मैंने सुना।
अब दक्षता लेना मतलब सब बंद करके रखना नहीं होता है। मैं एक बात आपको बताना चाहता हूं, लेटर में उन्होंने क्या कहा, मंदिर बंद करो कोई कहा नहीं है कि मंदिर बंद करो। मुझे कोई भी आदेश दिखाए कि इन्होंने कहा है मंदिर को ताला लगा दो और कोई प्रार्थना गृह है उनको ताला लगा दो और गणपति का तो बैन ही कर दो, इस तरीके से कहीं नहीं कहा, प्रिकॉशंस लो करके बोला हुआ है। तो ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट उसको इजी वे है कि भाई लॉकडाउन करो और घर पे बैठो, ये एक अच्छा तरीका चल रहा है। और रहा, रहा सवाल जन आशीर्वाद या रैली का, जन आशीर्वाद रैली के लिए महाराष्ट्र में पहली बार कई ऐसे जो क्षेत्र थे लोकसभा के कि जहां कभी मंत्री होएगा हमारा एम एम पी, ये सोचा भी नहीं था लोगों ने। ऐसे लोगों लोग आज एम पी भी हो गए और मिनिस्टर भी हो गए। तो ऐसे वक्त में अगर वो अपने क्षेत्र में जाएंगे, जनादेश जन जन आशीर्वाद रैली के माध्यम से अगर लोगों को मिलेंगे, काफ़ी सारी चीज़ें केंद्र को डायरेक्ट इंटरेक्ट कर सकते हैं कि बाबा ये ये चीज़ें करनी है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो अननेसेसरीली पॉलिटिसाइज करना जरूरी नहीं है।
Bureau report, TV1 India.